सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म गोभी के पराठे दही और अचार के साथ मिल जाए ना तो नाश्ता और खाना जो है वो एकदम कंप्लीट लगता है है ना। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ gobhi ka paratha बनाने का बहुत ही आसान तरीका। अगर आपने इसके पहले gobhi ka paratha नहीं बनाया है तो क्या-क्या टिप फॉलो करना है, किस बात का ध्यान रखना है और बिना स्टफ़ के मतलब सिंपल तरीके से आप ऐसे इन्वेलप पराठा या फिर ट्रेडिशनल तरीके से आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
gobhi ka paratha बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक फूल गोभी लिया है, तो इसके एंड पार्ट को कट कर लिया अच्छे से। और इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसके जो फ्लोरेट्स है उसे ऐसे निकाल लेंगे। जब भी आप गोभी की सब्ज़ी बनाएं ना तो गोभी के फ्लोरेट्स को ऐसे निकाल लें तो उससे सब्ज़ी में स्वाद अच्छा आता है। चाकू से ऐसे कट कट कर देंगे ना तो उसमें मज़ा नहीं आता है खाने में। तो आप कोशिश करें कि हाथों से ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में इसे तोड़ लें और उसके बाद सब्ज़ी बनाएं। तो यहाँ पे हम सब्ज़ी तो नहीं पराठा बना रहे हैं ना, तो हम क्या करेंगे इसे अच्छे से धो लेंगे। अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तो इसे ग्रेट करने के लिए मैंने यहाँ पे मोटे वाले ग्रेटर का यूज़ किया है। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं घिसे, नहीं तो एकदम पेस्ट जैसा बनेगा। थोड़े से बड़े चंक्स रहेंगे ना तो खाने में मज़ा भी आएगा, आपको फील होगा कि आपने gobhi ka paratha खाया है ना। अगर बहुत ज़्यादा बारीक कर देंगे तो वो मज़ा नहीं आता है जो इसमें आएगा खाने में। तो इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि गोभी को थोड़ा सा ऐसे मोटा घिसे, ये देखिए ऐसा। तो गोभी हमने घिस लिया है। अब हम क्या करेंगे ना कि पराठा बनाने से पहले इसमें का मॉइस्चर निकाल लेंगे। तो उसके लिए आप इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल दें और इसके बाद इसे अच्छे से मिला के पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ दें। उससे क्या होगा कि गोभी के अंदर का पूरा मॉइस्चर निकल जाएगा और हमारा पराठा जो है वो बनाते वक्त या स्टफ़ करते वक्त फटेगा नहीं। तो यहाँ पे आप देखिए इसका जो पानी निकलना शुरू हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तो सेम तरीके से हम गोभी को निचोड़ के उसका पूरा पानी निकाल लेंगे। तो जब भी आप कोफ्ता बनाएं या फिर मंचूरियन बनाएं तो गोभी या फिर कोई भी सब्जी को पानी डाल के ऐसे छोड़ दें और उसके बाद निचोड़ के उसका पानी निकाल लें। उसके बाद कोफ्ते या मंचूरियन बनाएं, उससे आपके मंचूरियन बॉल्स या कोफ्ता बॉल्स जो है वो फ्राई करते वक्त फटेंगे नहीं और शेप भी उनका परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पे ये सारे गोभी को ऐसे निचोड़ लें और इसके बाद ये जो पानी है ना, इस पानी को हमें फेंकना नहीं है। सेम पानी से हम आटा गूंद लेंगे क्योंकि हमें dough बनाने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ेगी ना। तो अगर सेम पानी को हम dough बनाने में यूज़ करेंगे तो पराठा हमारा और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ये जो पानी बचा है इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। तो दो कप गेहूं का आटा डाल दें और इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। इन सबको अच्छे से मिला दें। तो पहले जो गोभी का पानी था उसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और उसके बाद नॉर्मल पानी डाल के हम इसे गूंद लेंगे। पराठे का जो dough है वो थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए, कड़ा नहीं गूंदना है। अगर आप इसे कड़ा गूंदेंगे तो जब आप स्टफिंग करेंगे ना तो पराठा रोल करते वक्त फटने लगेगा। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि इसे आपको थोड़ा नरम गूंदना है। तो आप चाहिए तो dough को ऐसे अच्छे से रोल करके तुरंत पराठा बना ले या फिर इसे 10 मिनट के लिए रख दे, उसके बाद पराठा बनाएं। और लोई की साइज इतनी बड़ी रखनी है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, जहाँ पे हम एक पेस्ट बनाएंगे। तो बारह से तेरह छिली हुई लहसुन ले ले, तीन inch अदरक ले ले और तीन से चार हरी मिर्च। इन सबको अच्छे से क्रश कर ले। आप चाहिए तो मिक्सर जार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो यहाँ हमारा पेस्ट जो है वो बन के तैयार है। अब हम चलते हैं गोभी को फ्राई करने के प्रोसेस में। तो उसके लिए एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल गरम करें। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। साथ में आप चाहिए तो हींग भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डाल दें और इसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया ना वो इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स करें और जब आप इसे भुनेंगे ना तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, मतलब अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का एक अलग ही फ्लेवर होता है। आधी छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च और आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर डाल दें। तीनों को लहसुन, अदरक, हरी मिर्च के साथ थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर लें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे गोभी। तो गोभी डालने के बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, गैस का फ्लेम मीडियम या फिर हाई रखना है, क्योंकि हमें इसे बस हल्का सा सेक लेना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए और मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच नमक डाला मैंने, ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला था और उसके बाद स्क्वीज़ किया है, तो यहाँ पे नमक आपको ध्यान रखना है। बस इसे अच्छे से मिक्स करें। यहाँ पे आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है, ये देखिए। तो ये हमारा स्टफिंग बनके तैयार है। गैस को बंद करें और इसे ठंडा हो जाने दें। अगर आप इसे ज़्यादा पकाएंगे तो गोभी सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे हमें क्या करना है ना कि जैसे ये ठंडा हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। तो ये आप देख सकते हैं ना कि जो हमने निचोड़ के पानी निकाला है और उसके बाद हल्का सा फ्राई किया है, तो गोभी का जो स्टफिंग है वो बिल्कुल ड्राई है। थोड़ा भी अगर मुट्ठी बनाएंगे तो ऐसे वो चिपकेगा नहीं। तो हमें जो स्टफिंग चाहिए ना वो ऐसे ही चाहिए, तभी आपके पराठे खाने में ज़्यादा अच्छे लगेंगे और अंदर जो स्टफिंग है वो अच्छे से स्प्रेड भी होगी। तो स्टफिंग हमारी तैयार है। अब हम चलते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लगा दें और उसके बाद लोई को थोड़ा सा डस्ट कर ले। अब हम इसे दो तरीके से बनाएंगे। अगर आपको स्टफिंग नहीं आती है तो आप पहला तरीका अपनाएं और अगर आती है तो ट्रेडिशनल तरीके से। तो यहाँ पे पहले जिसको नहीं आती ना उसके लिए सिंपल तरीका बता दूँ कि आप ना ऐसे इसे किसी भी डायरेक्शन में या कैसा भी रोल कर ले, कोई शेप डिज़ाइन नहीं चाहिए, स्क्वायर रेक्टेंगल जैसा मन करे वैसा रोल करे। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे कि सेंटर में ये स्टफिंग रखेंगे और इसे ऐसे स्क्वायर शेप में चारों तरफ से बराबर कर दें। अब किनारों को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। तो कैसे फोल्ड करना है ये देखिए, दोनों साइड को ऐसे ऐसे एक दूसरे के ऊपर ऐसे चिपका दें। पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही चिपक जाएगा। और जैसे इन्वेलप बनाते हैं ना वैसे ही हम इसे ऐसे फोल्ड करके बंद कर देंगे। बस इसके बाद हल्का सा प्रेस करें और थोड़ा सा सूखा आटा लगा के आप इसे पहले हथेलियों से चपटा करके स्प्रेड कर दें ताकि स्टफिंग जो है वो हर डायरेक्शन में स्प्रेड हो जाए। और उसके बाद बेलन लगा के हम इसे रोल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रोल करें, हल्के हाथों आप इसे बस चारों तरफ से ऐसे बेल लें। जब आपको गोभी ऐसे दिखने लगे ऊपर से, मतलब इससे ज़्यादा आपको बेलन नहीं रोल करना है। तो ये हमारा एक पराठा बन के तैयार है, ये देखिए। तो जैसा कि ये सिंपल तरीका है, अगर आपको ट्रेडिशनल तरीके से बनाना है तो लोई को ऐसे ले, थोड़ा सा सूखा आटा लगाए और उसके बाद इसे ऐसे कटोरी शेप का दे दे। ये देखिए ऐसे।
और इसके बाद सेंटर में ये स्टफिंग रख देंगे और इसके बाद किनारों को हम ऐसे एक जगह लेके आएंगे। तो स्टफिंग जैसी आपको आती है ना, आप उस हिसाब से करें, ऐसा ज़रूरी नहीं है। और अगर ये सब भी स्टफिंग आपको मुश्किल लग रही है तो दो रोटियां रोल कर लें और बीच में स्टफिंग को स्प्रेड करके और किनारों को फोक से बंद कर दें। तो यहाँ पे ये देखिए, हम इसे ऐसे हथेलियों से चपटा कर लेंगे और इसके बाद बेलन से रोल कर लेंगे। इसे रोल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि बेलन जो है वो हल्के हाथों यूज़ करना है, नहीं तो स्टफिंग जो है वो बाहर आ जाएगी। तो यहाँ पे इसे चारों डायरेक्शन में ऐसे रोल कर ले। ये देखिए, और जब तक गोभी नहीं दिखे ना, मतलब हमारा गोभी का पराठा बना ही नहीं है, तो थोड़ी बहुत गोभी जो है वो दिखनी चाहिए, तभी मज़ा आता है पराठा खाने में, नहीं तो सिर्फ आटे का टेस्ट आएगा आपको। तो यहाँ पे तवा गरम करेंगे और इसके ऊपर ये पराठा डाल देंगे और जैसे नॉर्मल पराठा सेकते हैं वैसे ही मीडियम फ्लेम पे हम इसे तेल या घी लगा के दोनों साइड से सेक लेंगे। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है, हाई पे ये जलने लगेगा, मीडियम पे ये दोनों साइड से अच्छे से पकेगा। तो यहाँ पे हमारा पराठा जो है वो बन के तैयार है, ये देखिए। तो ये हमने बना लिया अपना चौकोन पराठा, है ना, मज़ेदार लग रहा है और कितना आसान है बनाना। सेम तरीके से हम सारे पराठे को सेक लेंगे। पराठे को सर्व करते वक्त आप इसके साथ दही और अचार सर्व करें, उससे पराठे के टेस्ट को चार चांद लग जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने गोल पराठा और स्क्वायर पराठा दोनों बनाया है। तो स्क्वायर वाला जो पराठा है ना, वो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि हमने इसे किस तरीके से स्टफ़ किया और इसकी स्टफिंग जो है वो अंदर से कैसी दिखती है। ये देखिए, लग रहा है ना एकदम परफेक्ट। तो अभी मम्मी दादी से आप डिपेंडेंसी हटाइए, गोभी के पराठे खुद से बनाइए। अगर आप हॉस्टल में हैं या फिर बाहर रहते हैं तो मम्मी के हाथ का पराठा बहुत मिस होता है ना, तो ये पराठा आप खुद से इस तरीके से बना सकते हैं स्क्वायर वाला। और नहीं तो अगर आपको ये ट्रेडिशनल तरीका आता है तो आप इस तरीके से बनाएं। गोभी के पराठे की बात ही अलग होती है और सर्दियों में गोभी इतने ताज़े मिलते हैं ना कि खाने का मज़ा ही आ जाता है। ये देखिए, लग रहा है ना एकदम परफेक्ट थाली। पराठा बनाते वक्त ना आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आप इसे लोहे के तवे पे बनाएंगे तो पराठा बहुत ही क्रिस्पी बनता है ऊपर से और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, मतलब नॉनस्टिक में वो फ्लेवर नहीं आता है। तो ये देखिए, ऊपर का जो लेयर है वो बहुत ही क्रिस्पी दिख रहा है, है ना। तो इसी तरीके से हम सारे पराठे बना लेंगे। तो आपने देखा कि गोभी के पराठे बनाना कितना आसान है और सर्दियों में जब दही और अचार के साथ गर्मा गर्म गोभी के पराठे मिल जाए ना, तो उससे अच्छा नाश्ता या खाना कुछ भी नहीं होता है, है ना। तो ये हमारे बहुत ही टेस्टी गोभी के पराठे बन के तैयार है। और यहाँ पे ना मैं आपको पराठा ऐसे तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि जो हमने स्टफिंग को थोड़ी थिक रखी थी, मतलब गोभी को हमने थोड़ा सा मोटा घिसा था, जिसकी वजह से गोभी एकदम प्रॉपर इसके अंदर अच्छे से दिखता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है ये पराठा। ये देखिए, है ना, एकदम परफेक्ट स्टफिंग। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।